हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम shahi vansh से रिलेटेड यहाँ पर इम्पोर्टेंट फैक्ट देखने वाले हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर है कि काबुल घाटी, सबसे पहले तो ये देखते हैं यहाँ पर जो बुक के अकॉर्डिंग आर्य कंपटीशन में दिया है कि ये है कहाँ का। तो shahi vansh जो है काबुल घाटी के क्षेत्र में तुर्की shahi vansh के अंतिम शासक लंग तुरमान को उसके ब्राह्मण मंत्री कल्हण ने राजगद्दी से हटा दिया। यानी कल्हण जो है यहाँ पर shahi vansh की स्थापना करते हैं। तो नौवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हिंदू shahi vansh की स्थापना हो जाती है। किसके द्वारा? अ, कल्हण के द्वारा। आगे देखते हैं अलबरूनी के अनुसार हिंदू शाही जो है कुषाणों के उत्तराधिकारी थे। इस वंश के, अ, इस वंश के जयपाल को 1001 ईस्वी में मोहम्मद गजनवी ने आक्रमण का शिकार होना पड़ा। तो इस वंश के राज्यपाल, अ, सॉरी जयपाल को महमूद गजनवी का मतलब इन्होंने आक्रमण किया था और ये जो है बुरी तरह से पराजित हुए थे, साथ ही साथ अपमानित भी हुए थे। तो ये जयपाल थे और फिर ये इनको इतनी, अ, अपनी पराजय का अफसोस होता है कि फाइनली वो आत्महत्या कर लेते हैं। जयपाल के पुत्र होते हैं आनंदपाल को भी दो बार महमूद गजनवी से पराजित होना पड़ा। भीमपाल इस वंश का अंतिम शासक था। तो जयपाल हो गया, आनंदपाल हो गया, भीमपाल हो गया और इसके जो संस्थापक हैं वो है कल्हण। 1026 में मारे जाते हैं भीमपाल। उत्तर पश्चिम भारत का यह पहला हिंदू राज्य था जो मुस्लिम आक्रमण का प्रथम शिकार हुआ था। यहाँ से क्वेश्चन जो है पूछा जाता है, ऐसा कौन सा पहला हिंदू, अ, राज्य था जो, जो महमूद गजनवी का जो है या फिर मुस्लिम आक्रमण के समय शिकार हुआ था। तो आंसर हो जाएगा हमारा shahi vansh, जो की स्थापना की थी कल्हण ने। इसकी राजधानी उदभानपुर बेहंद थी, उदभानपुर बेहंद थी। तो ये थी कुछ shahi vansh। अब हम यहाँ पर अगले वीडियो में देखते हैं कश्मीर। छोटे-छोटे करेंगे तो ज़्यादा इजी रहेगा आपको देखने में भी। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज्वाइन बटन भी दबाएँ और ज्वाइन करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।